हेलो फ्रेंड, आज की वीडियो में हम जो carbon black test content test करते हैं, CBC test, उसके बारे में पूरी डिटेल से जानेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ, वीडियो को एंड तक देखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलती रहे। अब CBC test के लिए सबसे पहले हम एचडीपी का छोटा-छोटा सैंपल कट करते हैं, जो हमारा ये सिलिका बोट है, सिलिका बोट में आसानी से आ सके। अब ये हमारी सिलिका बोट होती है। फर्स्ट स्टेप में हम इसको सिलिका बोट को मफल फर्नेस में डाल देते हैं 15 मिनट के लिए। 500 डिग्री टेम्परेचर पर 15 मिनट के लिए मफल फर्नेस में सिलिका बोट को रख देते हैं। ये है हमारी मफल फर्नेस। इसमें यहाँ पे हमारा टेम्परेचर शो करता है। अब ये ऐसे ओपन होती है। सबसे पहले आपको इसमें टंग की सहायता से इसको रखना है, जिससे कभी कोई प्रॉब्लम ना हो। अब 10-15 मिनट तक इसमें रखने के बाद 10 मिनट तक हम सिलिका बोर्ड को डेसिकेटर में डाल देते हैं। ये है हमारा डेसिकेटर। डेसिकेटर हमारा क्या करता है, जो हमारा ठंडे, जैसे जब हम सिलिका बोर्ड निकालते हैं तो वो अधिक टेम्परेचर रहने के बाद गर्म होता है। डेसिकेटर में सिर्फ हम ठंडा करने के लिए डालते हैं। तो 10 मिनट के लिए डेसिकेटर में डालते हैं, फिर उसको ले जाके सिलिका बोर्ड को विंगिंग बैलेंस ये है हमारा, इस पे हम इसका वेट लेते हैं। ये मैंने गूगल से फ़ोटो निकाला था इसलिए इस पर रीडिंग आ रही है। सबसे पहले मापने से पहले इसको ज़ीरो कर लें, उसके बाद इस पर रीडिंग लें। सबसे पहले खाली सिलिका बोर्ड का इसमें रीडिंग लेना है, वो हमारा डब्लू वन हो जाएगा। उसके बाद हम मटेरियल के साथ लगभग एक ग्राम मटेरियल लेंगे। एक ग्राम से कम निन्यानवे दशमलव कुछ मटेरियल रहेगा तब भी चलेगा, या दशमलव नौ नौ मटेरियल रहेगा तब भी हमारा चलेगा, लेकिन एक ग्राम से ज़्यादा मटेरियल नहीं होना चाहिए। फिर सेकेंड स्टेप में सिलिका बोर्ड के साथ मटेरियल को भी रखेंगे और उसका वेट ले लेंगे, ये हमारा डब्लू टू हो जाएगा। अब नीचे आते हैं, ये हमारा CBC टेस्टर है। CBC टेस्टर में हम क्या करते हैं, CBC टेस्टर में पैरागैलल सोल्यूशन, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और डिस्टिल वाटर का सोल्यूशन होता है। जो ये साइड में ट्यूब्स दिख रही हैं उसमें ये सोल्यूशंस फिलअप होते हैं, और बगल में यहाँ पे हमारा नाइट्रोजन सिलेंडर लगा होता है, जिसमें हम, जिससे हम नाइट्रोजन फ्लो कराते हैं। ये हमारा नाइट्रोजन सिलेंडर यहाँ बगल में लगा होता है, जिससे हम नाइट्रोजन फ्लो कराते हैं। और यहाँ से हम जो सिलिका बोट होती है उसको निकाल के सिलिका बोर्ड को डब्लू टू लेने के बाद सिलिका बोर्ड को हम 10 मिनट के लिए इसमें डाल देते हैं और 10 मिनट तक कंटिन्यू इसमें नाइट्रोजन फ्लो कराते हैं। उसके पहले जब हम टेस्ट स्टार्ट करते हैं तो दोनों मशीन मफल फर्नेस और CBC टेस्टर दोनों एक साथ ऑन कर दें और दोनों में टेम्परेचर 500 डिग्री तक मेंटेन होने तक वेट करें। दोनों एक साथ ऑन करेंगे तो उससे प्रॉब्लम नहीं होगी, टेम्परेचर हमारा आसानी से आ जाएगा। अब 10 मिनट तक इसमें नाइट्रोजन फ्लो कराने के बाद 5 मिनट के लिए उसी ट्यूब में हम इसको छोड़ देते हैं। फिर उसके बाद 5 मिनट बाद इसको निकाल के वहाँ से सिलिका बोर्ड को फिर निकालने के बाद हम डेसिकेटर में फिर 10 मिनट के लिए रखते हैं। यदि आप पहली बार 15 मिनट के लिए डेसिकेटर में रखे हैं तो जितने भी बार आप डेसिकेटर में हीटिंग के बाद रखेंगे 15 मिनट ही रखेंगे। और यदि आप इसमें 10 मिनट के लिए पहली बार रखे हैं तो उसको सेकेंड टाइम भी उसमें 10 मिनट के लिए रखना होगा। इस चीज़ का आप टाइमिंग का इसमें बहुत ज़्यादा ध्यान दें, जिससे हमारा मॉइस्चर एब्जॉर्ब ना कर पाए, क्योंकि इसी की वजह से बार बार टेस्ट करने से टेस्ट फेल होते हैं। अब इसमें जब डालने के बाद डेसिकेटर में 10 मिनट रखने के बाद हम इसका वेट लेते हैं, फिर विंगिंग बैलेंस पे इसका वेट लेते हैं। ये वेट हमारा डब्लू थ्री आता है। डब्लू थ्री आने के बाद अब हम ले जाके उसको फिर मफल फर्नेस में 500 डिग्री पर उसको फिर 15 मिनट के लिए बर्न कराते हैं। मटेरियल को 500 डिग्री पर 15 मिनट के लिए मफल फर्नेस में डाल देते हैं, जिससे वो हमारा अच्छी तरह से जल जाए। मटेरियल जलने के बाद फिर उसको हम 10 मिनट के लिए डेसिकेटर में रखते हैं। इसका ध्यान दें कि यदि आप पहली बार 10 मिनट के लिए रखे हैं तो दूसरी बार भी 10 मिनट के लिए रखेंगे और तीसरी बार भी रखेंगे। यदि 15 मिनट के रखे हैं तो 15 मिनट के लिए तीनों बार रखना होगा। अब इसमें हम 10 मिनट के लिए रखेंगे, फिर उसको ले जाके 10 मिनट बाद विंगिंग बैलेंस पे उसका वेट लेंगे। ये हमारा क्या आ गया, चौथा वेट आ गया। अब उसके बाद हम एस कंटेंट कैलकुलेट करेंगे। उसके लिए फार्मूला होता है हमारा, उसका फार्मूला CBC यानी carbon black content is equal to, यहाँ पे हम लिखेंगे W four sorry W three minus W four upon W two minus W one और मल्टीप्लाई बाई उसमें हंड्रेड कर देंगे। ये है हमारा formula C B C equal to W three minus W four upon W two minus W one multiply by hundred. इससे हम CBC कैलकुलेट करेंगे। अब इसमें जो हमारा डब्लू वन क्या है, एम्प्टी सिलिका बोट है जो हम मफल फर्नेस से निकाल के ले गए थे। डब्लू टू जो है हमारा एक ग्राम मटेरियल लेने के बाद जो सिलिका बोट का हम वेट लिए थे मटेरियल के साथ, वो हमारा डब्लू टू है। डब्लू थ्री क्या है, दस मिनट तक नाइट्रोजन फ्लो कराने के बाद पाँच मिनट उसमें रखने के बाद जब हम लाते हैं मफल फर्नेस से, तो वो हमारा वेट जब करेंगे वो हमारा डब्लू थ्री हो जाएगा। उसके बाद जो हमारा चौथा वेट है मफल फर्नेस में बर्न कराने के बाद वो हम चौथा वेट लेते हैं, वो हमारा डब्लू फोर होगा।
और इसकी सहायता से हम कैलकुलेट करते हैं। ये है हमारा फॉर्मूला। और यदि हमारा ढाई से तीन परसेंट के बीच में आता है तो हमारा सैंपल सही है, यानी उसमें कार्बन का परसेंटेज सही है। नहीं तो वो पाइप मतलब उसमें जब यदि वाटर फ्लो कराएंगे तो उसके बाद जो हम पानी पिएंगे उससे हमें बीमारियां हो सकती हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करें। धन्यवाद।